नमस्कार मैं पंडित नरेंदरुपाधिया लाइव हिंदुस्तान के जोतिश्य कारिकरम में आप सबका बहुत-बहुत स्वागत करता हूं सबसे पहले 28 जुलाई 2020 की ग्रहिस्त भी देखते हैं शुक्र बिशव राशीक है राहू और रुद्ध मिथो राशीक है तिला राशीक के चंदरमा अभी भी बने हुए हैं केतू और ब्रहसपत धनू राशी में है मगर राशी में शनी और मंगल मीन राशीक बने हुए हैं ब्रहसपत और शनी दोनों ही वक्रिगदी से चलने हैं सुर्य अपने घर से 12 वहों में हैं जो कंजोर इस्तिती में हैं लेकिन संक्रमण से बाहर में कर चुके हैं मध्यम करीब करीब मध्यम ग्रहों की इस्तिती है निजात मिलेगी हमको बहुत जल्दी बस सुरिव अपने घर में पहुंचेंगे 15 अगस्त के बाद वहां से धीरे-धीरे सुधार के तरफ जाएंगे और शनी और प्रहस पर जैसे ही मारगी हो जाएंगे इश्वर का शिरवाद पूर रुपेंड मिन्ने लगेगा धैरे बनाये रखें और अपना ध्यान रखें राशी पन शुरू करते हैं मेच राशी रोजी रोजगार में तरक्की जीवन साथी के साथ बहुत आनंदा एक पल उजड़ेगा प्रेमी प्रेमिका की मुलकात संभव है स्वास्थ में सुधार प्रेम में सुधार नौकरी चाक प्रद्ध बट धैर से एहतियाब जिरुद भरतियेगा लाल बस्तु पास रखें व्रिशवरष रोग रिन शत्रू परास्थ होंगे रुका हुए कारे चल पड़ेगा गुणिद्यान की प्राप्ती होगी बजुर्गों का अश्रवाद मिलेगा स्वास्थ ठीक ठाक प्रे दिरे दिरे सही चल रहे हैं शनिदेव की श्रण में बने रहे हैं उनको प्रणाम करते हैं मिथुनाशी विद्यार्चों के लिए उत्तम समय जो ग्लैमर के दुनिया से जुड़े हुए हैं जो इवेंट मैनेजमेंट से जुड़े हुए हैं जो फिल्मों में पढ़ाई करत भूम भौनवान के खरदारी संभाव है, भौतिक सुक संपदा में ब्रधी, मा का स्वास्थ थोड़ा बड़बड दिख रहा है, लेकिन घरेली सुक वाधित रहेगा, स्वास्थ ठीक ठाक, व्यापार पहले से बहतर, प्रेम के स्थति काफी सुधार में दिखाई पड़ रह करें, और शिर्जी का अराध्या कर देखें, सिंग राशी, घोर पराकरमी बने रहेंगे, आप द्वरा किया गया पराकरम सफलता दिलाएगा, स्वास्त में सुधार है, प्रेम अभी मध्यम ही चल रहा है, संतान के, संतान पक्ष्टे ध्यान दीजिए, और रोजी रोजग करें, स्वास्त मध्या में, प्रेम में भी थोड़ी तूतू में में चलेगा, और व्यपारिक द्रश्टी कोण से रुक रुक के आप आगे बढ़ते रहेंगे, लाल बस्तू का दान करें, गणेजी की बंदना करें, तुला रक्षी, कद बढ़ेगा आपका समाजी का स्वास्त सुधार के तरफ, प्रेम सुधार के तरफ, व्यपारिक द्रश्टी कोण से रुक रुक करके आप आगे बढ़ेंगे, शरीद्यो को प्रणाम करते रहें, नीली बस दूपास रखें, ब्रिश्चिक राशी, चिंताकारी सुष्टी का स्रेजन हो रहा है, खर्ज को लेकर परिशान रहेंगे, थोड़ी कर्ज की स्थिती आ सकती है, स्वास्त ठीक ठाक है, प्रेम मध्यम है, व्यपारिक द्रिश्टी कोण से बहुत जल्दी ठीक हो जाएगा, काली जी के राणा करते रहें, धनुराशी, रुका हुआ धन वापस मिलेगा, आएके रमिन करें, मकराशी, मकराशी की जो शासन सर्दा पक्ष है, व्यपारिक पक्ष है, पैत्रिक पक्ष है, यह उत्तम दिखाई पड़ा है, स्वास्त मंध्यम है, प्रेम की इस्तिती अच्छी है, काली जी की सरण में बने रहें, उन्हें प्रडाम करते रहें, उनके साथ जुके र होनेगा सकरात्म कुर्जा का संचार होगा अपमानित होने का भाय थोड़ा दिख रहा है स्वास्त मध्यम है प्रेम मध्यम है व्यबार ठीक ठाक है गड़ेजी की वंद्रा करते रहें उन्हें प्रणाम करते रहें मेंड़ाशी समय ठीक नहीं है आज सोड़ा बच के पार करें परिस्तिया प्रतिकूल दिख रहें है स्वास्त के मामले में कोई भी रिस्क मत लीजेगा व्यबार ठीक है और ट्रेम की इस्तिती भी ठीक ठाक करी जाएगे पीडी बस तू पास रखें शिवजी की शरणाम में बने रहें उन नमस्कार